Hello everyone, good evening to all of you once again. Welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Hope you are good. Now it's me signing. कैसे हैं आप सभी? बेटर होंगे। चलिए आज हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट के। इससे पहले हमने जो प्रोजेक्ट डाला था आपको, आप उस प्रोजेक्ट को देख लीजिएगा जो कि रिलेटेड था आपके Action research को मैं आज बताऊंगी। और इससे पहले वाला जो प्रोजेक्ट था हमारा, आप रिमीडियल एंड डायग्नोस्टिक teaching से रिलेटेड उस प्रोजेक्ट को देख सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने बात की है केस स्टडी के बारे में बात की है, फिर के जो भी धीरे धीरे बीएड के बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं Internship के दौरान जो हम करते हैं, ठीक है। एक को करिकुलर एक्टिविटी का भी पीडीएफ पड़ा हुआ है, फाइल पड़ी हुई है, इसको कैसे बनाना आप उसको भी देख लीजिएगा, आपको हेल्प करेगा। चलिए आज हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट की जो कि है कि Action research पे। तो ये आपका फ्रंट पेज है project on the action research. आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है project on the action research. ये आपका फ्रंट पेज रहेगा। ऊपर में आप टॉप में आप कॉलेज का नाम डाल सकते हो और साइड में सेंटर में आप प्रोजेक्ट ऑन Action research डाल सकते हो और साइड में आप सबमिटेड टू और सबमिटेड बाय। सबमिटेड टू में मैं आपको बता दी हूँ कि जिस भी टीचर को सबमिट करेंगे आप उसका नाम डाल देंगे और जिसके द्वारा सबमिट किया जाएगा वहाँ पे स्टूडेंट का नाम डाल देंगे। तो इतनी चीज़ आप जानते हैं, आप इसको कर लीजिएगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पे। फ्रंट पेज बनाने के बाद हमारा इंडेक्स वाला पेज आएगा, तो आप इंडेक्स में देख लीजिएगा। इंडेक्स का फॉर्मेट आपको पता है, serial number, topic, page number and date, ठीक है। तो इन्होंने जो Action research की है वो अपने स्टेटिक्स के पोर्शन पे की हुई है। आप कोई भी टॉपिक ले सकते हैं जिस पे आप Action research कर सकते हैं। Action research का मतलब है कि आप प्रॉब्लम को Internship के दौरान या तो और जो अराइज प्रॉब्लम होती हैं जिन बच्चों को आप पढ़ाते हैं उनसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो आप उसको ले सकते हैं, जिनका आप Action research करके उनको सोल्यूशन दे सकते हैं। बाकी आपका अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ तो बच्चे होमवर्क करके नहीं लाते हैं, कि ये भी बड़ी प्रॉब्लम है जब भी हम बच्चों को पढ़ाते हैं। जैसे कुछ बच्चे मैथ्स में वीक हैं, कुछ बच्चे स्कूल डेली आते हैं, तो ये सारे प्रॉब्लम भी Action research के अंतर्गत आती है, जिनको आप बच्चे की डेटा कलेक्शन करके एनालिसिस करके आप उनका सॉर्ट आउट निकाल सकते हैं। और ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है, आप Internship के दौरान इन सब चीज़ों को फेस करते हैं। Action research का अगर हिंदी बात करते हैं तो उसका सीधा सीधा मतलब है क्रियात्मक अनुसंधान, जिसको हम क्या करते हैं कुछ एक्शन के थ्रू या कुछ क्रिया करके क्या करते हैं research करते हैं, research करके उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। तो आपका इंडेक्स वाला पेज आप ध्यान रख सकते हैं। सबसे पहले इन्होंने लिखा हुआ है सीरियल नंबर में Action research, ठीक है। नेक्स्ट में नेक्स्ट में लिखा हुआ है Analysis of data, तो इन्होंने Mean, Median, Mode है ना, इन्होंने डेटा कलेक्शन के लिए काम किया हुआ है। फिर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में इन्होंने हिस्टोग्राम बनाया है, फिर फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन और ओगिव, ठीक। इसके बाद नंबर फोर पे इन्होंने बात की है Mean deviation की, Quartile deviation की, स्टैंडर्ड, ये तीनों निकाला इन्होंने। फिर लास्ट में Conclusion, my experience, then reference. तो ये आपका इंडेक्स का पोर्शन था। आप जो भी जिस जैसा भी आप बनाएंगे, जो भी प्रोजेक्ट है, आप अपना इंडेक्स उसी के अकॉर्डिंग फ्रेम करेंगे। Move on the next page. Next page पे बात करते हैं। थर्ड पेज है हमारा एक्नॉलेजमेंट में। तो आप एक्नॉलेजमेंट का मतलब आधार ज्ञापन, तो आप जिस जिस भी बंदे की हेल्प से या जिस भी टीचर की हेल्प से ये प्रोजेक्ट कर रहे होंगे आप उसको कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए move on the main main project. सबसे पहले आप सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, आप Action research का Introduction देंगे, ठीक है। Action research क्या होती है आप उसको बताइएगा। Action research का इंट्रो देने के बाद आप मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पे।
फिर आप बताएंगे Meaning of Action research, ठीक, Meaning of Action research. फिर नेक्स्ट बता सकते हैं आप, हेडिंग डाल सकते हैं Definition of Action research, ठीक है, ये भी हो सकता है आपका काम नेक्स्ट पेज पे, तो आप इसको भी कर लीजिएगा। यहाँ पे इन्होंने दो Definition दी हुई, आप अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग जैसा आपको अवेलेबल हो आप Definition दे सकते हैं। फिर हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव क्या होता है Action research को बनाने का, तो अपने ऑब्जेक्टिव को लिखिएगा। कुछ ऑब्जेक्टिव इन्होंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है, आप अपने ऑब्जेक्टिव को अपनी टॉपिक के अकॉर्डिंग, अपने प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं नेक्स्ट बात करते हैं मेरिट्स ऑफ Action research. क्या क्या मेरिट हैं Action research की या क्या क्या गुण हैं क्रियात्मक अनुसंधान के, आप उसको लिखेंगे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स दे रखे हैं, 1 2 3 4 5 ना। फिर नेक्स्ट वाली है पेज पे अगर हम आते हैं तो वहाँ पे दे रखा है demerits of Action research, demerit लिखिएगा आप Action research की। फिर नेक्स्ट है, बात करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट पेज की बात करते हैं तो experimental project of Action research. तो यहाँ पे टॉपिक ऑफ द प्रोजेक्ट, तो इनका टॉपिक देखिए क्या है, student to research the tendencies of coming late to school daily in the student. इनका जो प्रॉब्लम है कि जो बच्चे हैं वो डेली स्कूल में लेट कैसे आते हैं, तो इस पर इन्होंने research की हुई है और ये इन्होंने जानने की कोशिश की हुई है कि क्या रीज़न हो सकता है। आपका प्रॉब्लम कुछ भी हो सकता है, आप सेम प्रॉब्लम ना लेकर अपने जो क्लास में teaching कर रहे हैं उस teaching में किसी भी बच्चे की प्रॉब्लम ले सकते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो प्रॉब्लमेटिक होते हैं, ठीक है। तो इनका जो प्रॉब्लम है वो क्या है, बच्चे स्कूल डेली लेट आते हैं, तो उस पर इन्होंने काम किया हुआ, जनरल टेंडेंसी लगाई है, ठीक। फिर Introduction दिया है, देख लीजिए आप। तो आप अपना टॉपिक ऑफ द प्रोजेक्ट लिख सकते हैं या Problem of the project लिख सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम लिख सकते हैं, ठीक। फिर Definition of the problem, आप प्रॉब्लम की Definition को बताएंगे। जैसे इन्होंने लिखा हुआ the students are being late and it can be known by looking at the attendance register and also वो अटेंडेंस रजिस्टर से पता कर सकते हैं कि बच्चे लेट आते हैं, ठीक है। More than the 50 student are registered but only 20 to 30 students are coming to the time, मतलब 50 बच्चों में से केवल 25 और 30 बच्चे ही क्या है रेगुलरली टाइम पे आते हैं, बाकी बच्चे लेट आते हैं, तो उनकी अटेंडेंस रह जाती है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगर हम नेक्स्ट वाले प्रॉब्लम पे आएंगे तो आप देख लीजिएगा डिलिमिटेशन ऑफ द प्रॉब्लम इन्होंने कर रखी है, ठीक है। फिर ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रॉब्लम बना, इन्होंने अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग जो भी सारी चीज़ें हैं ना उसको आपको करना है। जैसे यहाँ से इन्होंने शुरू कर दिया प्रोजेक्ट को, एक्सपेरिमेंटल जो experimental project of Action research है, तो यहाँ से इन्होंने शुरू कर दिया। सबसे पहले इन्होंने प्रॉब्लम बताई अपनी, उसका Introduction दिया, ठीक, इस वाले पेज पे। फिर उसी चीज़ को क्या किया इन्होंने, Definition दी अपनी प्रॉब्लम की, आपको भी इसी सीक्वेंस के अकॉर्डिंग करना है। फिर डिलिमिटेशन दिया, फिर ऑब्जेक्टिव बताया इस प्रॉब्लम को, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेगी। फिर एनालिसिस ऑफ कॉजेज़ की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे कॉजेज़ इन्होंने दे रखे हैं। जैसे पहला कॉज दे रखा है school is away from the Home, मतलब हो सकता है उन, उस बच्चे का जो स्कूल है वो घर से काफ़ी दूर हो। दूसरी, दूसरा कॉज इन्होंने दे रखा है transportation facilities is not good, हो सकता है उनकी ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी गुड ना हो। तीसरा दे रखा है इल हेल्थ, हो सकता है वो बीमार हो। फिर एग्रीकल्चर वर्क एट होम, हो सकता है घर पे खेत वेत का काम होता हो, होता है ना जो बैकवर्ड एरिया में बच्चे रहते हैं या जो बहुत ज़्यादा फैमिली से स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, फाइनेंशियली वीक हैं, उनके घर पे काम करने वालों की संख्या बहुत कम है, तो वो अपने माता पिता का हाथ बटाते हैं, इस वजह से भी बच्चे लेट आ सकते हैं। अपना घर का काम निपटाने के बाद ही वो स्कूल को ओके करते हैं। तो ये देख लीजिएगा आप, ये एनालिसिस ऑफ कॉज है, ठीक है। फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस में आप अपने प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग अपनी हाइपोथेसिस बनाइएगा, ठीक है। हाइपोथेसिस ज़रूरी नहीं है कि केवल एक ही हो, दो तीन हाइपोथेसिस भी आप बना सकते हैं अपनी प्रॉब्लम के according. Move on the next, अब क्या करेंगे आप, design for the first action hypothesis. जो आपके ऑब्जेक्टिव होंगे आप उसी के अकॉर्डिंग अपनी रिसर्च को डिज़ाइन करोगे। तो द स्कूल इज़, ठीक है, ये जो प्रॉब्लम है इनकी आप देख लीजिएगा, the school is far away from the village of the student, so they are not, they are always late. मतलब इन्होंने ये बताया है कि गांव से स्कूल जो है वो काफ़ी दूर है, इनका पहला प्रॉब्लम ये है, तो इन्होंने इसी के अकॉर्डिंग बताया हुआ है, ठीक है। ये सा, ये सारी चीज़ें आप कर लीजिएगा अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग। कलेक्शन ऑफ डेटा, तो कलेक्शन ऑफ अपने डेटा में देखिए students to remove the tendencies of being late comers to the school, ठीक है। तो ये सारे कॉजेस हैं, ये सारे डेट ऑफ बीइंग एब्सेंट है, किस किस डेट में वो एबसेंट रहे हैं, number of days late, number of, number of student registered, कितने नम-, कितने स्टूडेंट प्रतिदिन रजिस्टर्ड होते हैं, कितने लेट होने की वजह से अनरजिस्टर्ड रह जाते हैं। तो ये कलेक्शन ऑफ डेटा में इन्होंने ये काम किया हुआ है, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक। जैसे मान लीजिए थर्टी डेज़ का है तो बीस दिन कोई लेट हुआ, फिर पच्चीस दिन लेट हुआ, फिर पंद्रह दिन हुआ, बीस दिन हुआ, दस दिन हुआ, ऐसे तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, ठीक। नेक्स्ट बात करते हैं students of student being the right time और द कॉन्सेप्ट ऑफ हाइपोथेसिस। जो भी इन्होंने हाइपोथेसिस बनाई उसके अकॉर्डिंग इन्होंने टेंडेंसीज को यूज़ किया है, ठीक। अब इन्होंने निकाला है Mean, तो Mean निकालने से पहले हमको Mean का जनरल Introduction देना है, Meaning देनी है, Mean का फॉर्मूला क्या होता है वो देना है। The bar diagram from the following data, ठीक है, तो आप इसको भी देख लीजिएगा। इनका Mean निकल के आया है, इन्होंने Mean निकाला है, ठीक है। Mean निकालने के बाद नेक्स्ट Median निकाला है, तो Median को भी उन्होंने डिफाइन किया हुआ है, थोड़ा सा थ्योरी दी है। थ्योरी के बाद इन्होंने क्लास इंटरवल और ये सारी करने के बाद अपने डेटा जो भी इनका निकला है कलेक्शन, उसके डेटा एनालिसिस के बाद इन्होंने अपनी सारी चीज़ें की हुई है। फिर हम आते हैं Mode पे, तो Mode के बारे में बताया इन्होंने, merit of mode, demerit of mode, फिर थ्योरी दी है और Mode की वैल्यू भी निकाली है। ये इनका है ग्राफिक, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, इनका जो Mean Median Mode निकला है उसके अकॉर्डिंग इन्होंने क्या किया है, ग्राफ बना दिया है। फिर हमारा आता है हिस्टोग्राम, तो हिस्टोग्राम को आप देख लीजिएगा, ठीक है। हिस्टोग्राम एक जनरल क्या होता है, डायग्राम होता है, रेक्टेंगुलर डायग्राम होता है और वो रिप्रेजेंट करता है कि हमारा क्लास इंटरवल की फ्रिक्वेंसी क्या है, इसके अलावा इसको हम कैसे हिस्टोग्राम में शो करते हैं। तो ये आप अपनी अपने प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। टाइप्स ऑफ हिस्टोग्राम क्या होते हैं वो देख लिख दीजिएगा। क्लास इंटरवल है आपकी और ये आपका ग्रे, ये स्केल है आपका, मिड पॉइंट है और ये फ्रिक्वेंसी है। क्लास इंटरवल इधर दे रखा है और मिड पॉइंट इधर रखा है, तो आप अपना ग्राफ बना लीजिएगा।
फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन की बात की है तो फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन बता दीजिएगा, ठीक है। आप अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ ले सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम लेंगे उसके अकॉर्डिंग आप डेटा एनालिसिस करके उसका Conclusion निकाल सकते हैं। इन्होंने अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग टेंडेंसी लगाई है। फिर ओ भी बनाया हुआ है, ठीक है। ये देखिए क्लास इंटरवल है और जो भी इसकी वैल्यू आई है उसको फॉर्मूला रख के उसको पुट करके ये इन्होंने ग्राफ बताया। फिर आया आपका Mean deviation, तो Mean deviation के बारे में बताया है, ठीक है। इसके बाद इसके क्लास इंटरवल, इनकी जो वैल्यू आई है उसको इन्होंने काम किया है। फिर Quartile deviation बताया है, Quartile deviation का Introduction दी है, Definition दी है, फॉर्मूला रखकर उसकी वैल्यू को पुट किया है और वैल्यू निकालने के बाद Quartile deviation की वैल्यू भी इन्होंने निकाली हुई है। आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। इनका Quartile deviation इतना आया है। फिर एस डी भी निकाला हुआ है, एस डी यानी कि Standard deviation निकाला हुआ है, ठीक है। आप इसको देखिएगा, Standard deviation में भी उसको वही Meaning देना है आपको, Definition देना है, फिर फॉर्मूला रख के वैल्यू को पुट करके कैलकुलेट करना है आपको एस डी। एस डी करने के बाद Conclusion, यानी कि इन्होंने Mean Median Mode निकाला है, फिर Quartile deviation निकाला है, ठीक है, Mean deviation निकाला, सारी चीज़ें निकालने के बाद सबसे लास्ट में इनका जो आता है इन्होंने Conclusion क्या निकाला है Action research से उसकी बात की है। और Conclusion इनका देखिए ये लिखा है, number of absentees and late comers are decreasing day by day. इन्होंने ये निकाला है कि प्रतिदिन डे बाई डे क्या हो रहा है, number of absentees and late student क्या हो रहा है, बढ़ते घटते चले जा रहे हैं, ठीक है। फिर they are taking interest in the studies and new, इन्होंने मतलब जो भी अच्छे से teaching की हो या जो भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने की कोशिश की हो तो उनका Conclusion नहीं आया है कि स्टडी में बहुत इंटरेस्ट लेने लगे हैं बच्चे। क्यों? क्योंकि वो स्कूल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने लगे हैं और बहुत सारी चीज़, जब भाई बच्चा लेट नहीं आएगा तो जाहिर सी बात है वो सारी क्लासेस को प्रॉपर तरीके से करेगा, तो उनका Conclusion बहुत अच्छा आया है। और स्टूडेंट की देखिए प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है। जैसे अब हम सिंपल से एग्जांपल ले रहे हैं, बच्चे को मैथ्स नहीं आती तो बच्चे को मैथ्स क्यों नहीं आती, उसके बैक घर में पढ़ाई को लेकर कुछ प्रॉब्लम है कि उसका टीचर उसको मैथ्स नहीं समझ पा रहा है कि बच्चा मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं ले रहा। तो ये सारी चीज़ें आप स्टडी करने के बाद, डेटा एनालिसिस करने के बाद Conclusion पे निकाल सकते हो और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। हो सकता है वो मैथ्स के टीचर से डरता हो, पूछना नहीं चाह, पूछ नहीं पा रहा हो, या मैथ्स का टीचर थोड़ा स्ट्रिक्ट हो, या मैथ्स के फॉर्मूला को अच्छे से बता नहीं पा रहा हो, तो वो रूट कॉज करके यानी कि प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे तो डेफिनेटली वो प्रॉब्लम एक दिन में तो नहीं खत्म होगी, बट धीरे धीरे ज़रूर ख़त्म होगी। तो Conclusion इनका अच्छा आया है, ठीक ठाक है। इसके बाद इन्होंने लास्ट में सजेशन दिया हुआ है, ठीक, सजेशन दे दीजिएगा, ठीक, कि क्या आप और क्या कर सकते हैं बीइंग अ टीचर अपने स्टूडेंट के लिए। फिर यहाँ पे Analysis of data भी कर बता दिया है, रिजल्ट बता दिया, इवेल्युएशन कर दिया, और सबसे लास्ट में इन्होंने अपना एक्सपीरियंस लिखा हुआ है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते करने के दौरान मैंने क्या क्या एक्सपीरियंस किया, हमारा अनुभव क्या रहा। इसके बाद बिब्लियोग्राफी जहाँ से भी इन्होंने कंटेंट लिया हो, जैसे मेजरमेंट एवोल्यूशन वाली बुक है उससे कंटेंट ले सकते हैं, बाकी आपका नेट है, गूगल है, बहुत सारे एजुकेशनल वेबसाइट है जहाँ से आप इस प्रोजेक्ट को सॉर्ट आउट करने के लिए हेल्प ले सकते हो। तो ये Action research पर प्रोजेक्ट था, ठीक है, आप इस प्रोजेक्ट को देख लीजिएगा, ठीक है। मैं एक बार क्विक रिवीजन करा दे रही हूँ क्योंकि ये देखिए प्रोजेक्ट काफ़ी लेंदी होता है, इसको एक एक पेज को एक्सप्लेन करूँगी तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। तो ये आपका फर्स्ट पेज था, नेक्स्ट पेज इंडेक्स का है, एक्नॉलेजमेंट है, Action research है, Meaning of Action research है, फिर ऑब्जेक्टिव ऑफ Action research है, मेरिट्स ऑफ Action research है, डीमेरिट ऑफ Action research है, experimental project on Action research है, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम है आपका, Introduction है, फिर Definition of the problem है, डीलिमिटेशन ऑफ द प्रॉब्लम है, ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रॉब्लम है, फिर डेटा एनालिसिस है आपकी, फिर formation of formulation of hypothesis है आपकी, ठीक है, फिर design for first action hypothesis, collection of data है, ठीक है। इसके बाद Mean को डिफाइन किया, Mean के Mean निकाला, फिर Median डिफाइन किया, Median निकाला, ठीक है। इसके बाद Mode की बात की तो Mode निकाला, Mode को भी डिफाइन किया है, ठीक है, हिस्टोग्राम बनाया है और ये ग्राफ बनाया है, पॉलीगॉन फ्रिक्वेंसी का है, ठीक है, ओगी भी है, ये सारी चीज़ें हैं। Mean deviation हो गया आपका, Quartile deviation हो गया, फिर Standard deviation की बात की है, फिर इसके बाद सबसे लास्ट में इन्होंने Conclusion दिया Action research का, अपने सजेशंस भी दिए हैं और Analysis of data कलेक्शन में इन्होंने क्या किया है, रिजल्ट बताया है आपको, इवेल्यूशन बताया है और अब सबसे लास्ट में एक्सपीरियंस बिब्लियोग्राफी। तो ये प्रोजेक्ट था आपका। ये प्रोजेक्ट थोड़ा भी आपको हेल्प करे, डिपेंड करे तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और प्रोजेक्ट को कोशिश कीजिएगा कि कॉपी ना किया जाए, आप अपने प्रॉब्लम को अपने अकॉर्डिंग डील करें। ये सिर्फ एक फ़ाइल गाइडलाइन की तरह आप यूज़ से यूज़ करें कि आपको कैसे डील करना है। सो, थोड़ा भी वीडियो अच्छा लगे, नीडफुल लगे, रिक्वायर्डफुल हो तो दो लोगों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को learn with concept by Archana Vishwakarma.